इस वक्त की बड़ी और एहम जानकारी सामने आ रही है जहां पीए मोदी और शी जिन्पिंग की द्युपक्षे वापता हुई है इस वक्त की आपको बता रहे है उन्होंने का कि आप से मिलकर खुशी हुई और जिन्पिंग से पास साथ बाद मिलकर खुशी हुई ये बड़ी जानकावी इस वक्त की आपको बता रहे हैं बड़ा देश सामने आ रहा है पियम मोदी और शी जिन्पिंग की दुपक्षे वारता हुई है और जिन्पिंग से मुलाकात के बाद पियम मोदी का ये बयान सामने आया है उन्होंने कहा कि आप से मिलकर खुशी हुई साथी जिन्पिंग से पांक साल बाद मिलकर खुशी हुई यह पियम मोदी का बयान सामने आ चुका है हम खुले मन से जीन से बातचीत करेंगे यह पियम मोदी और शी जिन्पिंग की द्यूपक्षे वारता हुई है यह बड़ा अपडेट इस वक्त का आपको बता रहे है जिन्पिंग से मुलाकात के बाद पियम मोदी का वयान सामने आया है उन्हेंने का कि पांच साल बाद मिलकर खुशी हुई ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं साथी PM Modi ने कहा कि हम खुले मन से चीन से बातचीत करेंगे ये बड़ा डेट इस वक्त का आपको बता रहे हैं जहां PM Modi ब्रिक्स में शामिल होने के लिए कजान की आत्वा पर हैं और इस दो रान उन्होंने शी जिंपिंग से मुलाकात की है कजान में भारत चीन की दुपक्ष वावता हुई है यह बड़ी जानकारी इस वक्त की आपको बता रहे है PM Modi और शी जिंपिंग की दुपक्ष वावता हुई है PM Modi ने कहा है कि सीमा पर समझोते का स्वागत करते हैं साथी PM Modi की ओर से बयान में ये भी कहा गया कि शेत्र वे इस्थिर्ता के लिए प्रतिबद हैं ये बड़ा अपडेट इस वक्त का आपको बता रहे हैं उन्होंने कहा कि हमारे संबंधों का आधार मजबूत है जिन्पिंग से मुलाकात के बाद PM Modi का ये बड़ा बयान सामने आया है ये बड़ा अपडेट इस वक्त का आपको बता रहे हैं PM Modi ने कहा कि आपसे मिलकर खुशी हुई साथी उन्होंने कहा कि जिन्पिंग से 5 साल बाद मिलकर खुशी हुई यह बड़ा अपजेटिस वर्ट का आपको बता रहे हैं हम खुले मन से चीन से बात्चीत करेंगे ये भी पियमोदी ने अपने बयान में कहा है ये बड़ी जानकारी स्वर्ट की आपको बता दें ताती पियमोदी का जानमे ब्रिक्स में शौमिल होने के लिए अपनी आत्वा पर हैं और इस दोरान भारत और चीन के बीच ये द्विपक्षय वारता हुई है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और श्री जिंपिंग की ये द्विपक्षय वारता है इसके बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का बयान भी सामने आया है उन्होंने कहा है कि हमारे संबं